हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो तक्नीक आज मेरे पास है दिल का 3565 सेंस्पराउन लैप्टॉप और मैं इसे फॉर्मिट करने वाना हूं सेक्टरी रिसेट यह नॉर्मली अवलेवल होता है विंडोस 10 के साथ और आप देख सकते हैं यहां पर एक विंडोस देख रहा है मैंने अ मुझे यूजर एडी पासवर्ड बिल्कुल जानी है तो मैं अब इसे रिसेट करूंगा रिसेट करने के लिए सेम फॉर्मूला हम यूज करेंगे आप पाउर बटन पर क्लिक करेंगे और सिफ्ट की को होल्ड करके रखेंगे और फिर रिस्टार्ट पर क्लिक करेंगे आप घ्रिग सकते हैं जस्व मोमेंट और यहां पर यह जो है ट्रबल सुट विंटो में चला जाएगा मैंने स्ट की सी यहां तो उठा दिया है तो थोड़ी दिर में आप प्रॉसेस विंटो खोल जाएगा यहां रहा ट्रबल सुट विंटो तो अब मैं यहां पर जो है Trouble Suit option को SELECT करूगा मैं वहां पर क्लिक करा हूँ Trouble Suit option जो के थर्ड ओप्शन है यहां पर और फिर Reset This PC यह फिर Factory Image Restore यहां यह तीनों option में से पीसी का मतलब यह हुआ कि आपकी फाइल्स को जो है पर्सनल फाइल्स को रहने देगी और फिर उसे जो है नए विंड़ो को इंस्टॉल करके आपको वापस देगा और फैक्ट्री में जरी सेट यह हुआ कि आपका जो सिस्टम साफ्टियर जो डिफॉल्ट आता है लैप्टॉप के साथ वो उसमें अवलेवल में लेगा तो मैं फैक्ट्री में जरी सेट कर रहा हूं यहां पर अब भी प्रोसेस हो रहा है थोड़ी देर में एक अलर्ट मैसेज आपको देखेगा रेस्टार्ट हो रहा है है यह तब तो इस लैप्टॉप के फीचर्स को देख लेते हैं यह रेस्टार्ट हो गए यहां पर डिल का आइकन लोगो फीचर में आपको क्या क्या मिल रहा है इंस्परान 15 3000 स्रीज स्टी विपकेम 15.6 इंच टू लाइप दिस्प्ले वाइप ब्लुटूथ एस्टी कार्ड रीडर स्पिर रस दिस्टन कीवर्ड और यह अम्ड एथलाउन एसिक्स एवंग जनरेशी अभी यह प्रोसेस हो रहा है पने आप एक अलर्ट मैसेज आया यह आपर अनलीजिंग इस्टम अब यह सपोर्ट असिस्टेंट पे जाएगा अब यह सपोर्ट असिस्टेंट विंडू कलेगा अभी अब यह वाक्स चेर पे तो यहां पर कुछ चिंजिस होना है स्क्रीन पर यह रहा सपोर्ट असिस्टेंट रिकवर्य अब यह आटो रिकवर्ड करेगा विंडूस को यह उसमें पहले से प्री इंस्टॉर्ड अप्लिकेशन ने स्टॉर होगा वहां से लोडिंग जाए रहा यह विंडव आ गया आपने सामने स्टम असेशन अब यहां पर रिकवर्य करने कलें मुझे रिस्टोर करने कलिक करना होगा रिस्टोर्ट फेक्री में जरी स्टूर्ड नैग्स पिक्लिक कर दीज़ ए फिर उसके बाद दो बैकप दर फ़ाइस अगर करना है तो बैक आप पे क्लिक कीजिए नहीं करना है तो स्किप कर देजिए मैं स्किप कर रहा हूँ are you sure you want to skip yes I am so I am clicking on yes select the reason मैं कुछ भी ले लेता हूं यहां से मैं ले लेता हूं suppose lock of issue and next और यह अब erasing operating system को खुदी erase करेगा और फिर overall performance को भी यह अगे detect करेगा इसने image को apply कर लिया है अब overall recovery होड़ी होड़ी है इसकी 40% पर है कि यहां पर अभी apply backup image अभी हो रहा है शुरू 1% पर है यह तीरी तीरी थोड़ा चलेगा थोड़ा टाइम यहां पर लगने वाला है मैं आपको दिखाता रहूंगा कैसे कैसे आगे जा रहा है यह थोड़ा slow process है क्योंकि यहां पर सब कुछ हो रहा है इसी screen के सामने आपके तो अभी 11% पर पहुचा है मैं आपको update करता रहूंगा जैसे यह आगे बढ़ेगा अभी 63% हुआ है अभी और टाइम लेगा यह मैं आपको update देता रहूंगा जैसे होगा यह okay now यह रहा मेरा 100% हो गया था उसके बाद यह सीधा window आया है 100% होने बाद automatically so यहां पर your operating system has been successfully restored to factory conditions you'll need to reinstall any new application click finish to restart your system so I am मैं यहां पर click कर रहा हूं finish पर अब यह restart होगा कि देल का लोगो और पर चुकि यह windows 10 है तो पॉर्टा ना आ जाएगी सीधे आपको इंस्ट्रक्शन देने के लिए आप फिर वहां से आप फालो कर सकोगे इंस्ट्रक्शन को डूंडर्स को successfully install करने के लिए और यहां यहां यह देखिए प्रोसेस हो रहा है इसलाव विंडोस ओपन होगा पहली बार में थोड़ा टाइम लेता है इसके बाद यह स्मूध हो जाएगा यहां ब्लू विंडोस जसा मोमेंट तुर्दी रॉल श्रबलर रखना होगा आपको प्रटाना आ चुकी है और यहां के आपको इंस्रक्शन मिल जाएगा प्रटाना के तुरू और नेक्स नेक्स करके आप में इंडोस इस्टाॉंस पर सब्सक्राइब करें ताकि हम और ऐसे वीडियोस पनाते रहे हैं